नमस्कार मैं गौरी आप सभी का स्वागत करती हूँ देख रहे हैं आप सी नियूस भारत पीम मोदी दोबारा से देश के प्रधान मंत्री बन चुके है एक बार फेट देश की कमार उनके पास है पीम मोदी को दिन रात काम करने वाला जंसेवक माना जाता है लेकिन क्या आपको पता है कि इस काम के लिए उनको सैलरी कितनी मिलती है क्योंकि एक आम नागरे के जब नौकरी करता है तो सैलरी सबसे पहले देखता है ऐसे में पीम मोदी को उनके काम की कितनी सालरी मिलती है क्या आपने कभी सोचा है या उनको क्या क्या सुविधाय और फायदे मिलते हैं इस बारे में गौर किया है, अगर नहीं तो चलिये, आज हम आपको बताते हैं कि पीम के तौर पर नरेंद्र मोदी को कितनी सलरी मिलती है, क्या क्या सुविधाय और फायदे मिलते हैं, इस रिपोर्ट में एक देश का प्रधान मंत्री सबसे ताकतवर होता है, ये पद देश भर की गतिविधियों के लिए जिम्मेदार होता है, साथी पूरी दुन्या में देश की पहचान के रूप में प्रति निधित्व करता है, ऐसे में प्रधान मंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी देश के स सबसे ताकतवर और एहमपद पर हैं देश इस अंचालन का जिम्मा उनके कंधों पर है इस महत पूर्ट जिम्मेदारी के लिए उन्हें प्रती महिने कितनी सालरी मिलते हैं आईए जानते हैं प्रधान मंत्री को प्रती महिने एक दशम लव छाचट लाक रुपए का वेतन मिलता है जो करीब 20 लाक रुपए सालाना है इस राशी में 50,000 रुपए का मूल वेतन, 3,000 रुपए का खर्च भत्ता, 45,000 रुपए का संसदिय भत्ता और 2,000 रुपए का दैनिक भत्ता शामिल ह पतादे कि इस बार हुए चुनाव में प्यम मोदी ने खुद इस बात का खुलासा किया है कि उनके पास 3.2 करोड संपत्ती है और उनकी आय के दोसरोत थे प्रधान मंत्री के तोर पर मिलने वाला वेतन और उस पर मिलने वाला ब्याज इसके अलावा गर बात करें प्यम मिलता है जिसके लिए उनको कोई किराया नहीं देना पड़ता है प्यम को स्पीजी की सिक्योरिटी मिलती है आधिकारिक दौरों के लिए एर इंडिया वन स्पेशल जहाज भी मिलता है जो खास तोर से बनवाय गया है प्यम मोदी सिर्फ मर्सडीज बेंज S650 गार में यात पावास, बिजली, पानी यहां तक की स्पीजी स्रक्षा मिलती रहेगी देखा जाये तो आपको जानकर हैरानी जरूर होई होगी कि देश के सबसे ताकतवर पद पर आसीन पियम मोदी की सालवी कई विभागों के बड़े अफसरों से कम है लेकिन फिर भी वो देश के मुझे दीजिये जासत और आप देखते रहें सी नीउस भारत